Hello Friends, आज के Tutorial में देखेंगे, Contrast Color केसे वर्क करता है और या Contrast Color केसे करे है, अब इसमेज लिए, मॉनिटर में एक इमेज उपन है इसको हम, suppose, इसको आदा सेलेक्शन किया और ब्लू लिया, suppose, ये ब्लू कलर, अब इसका बाकी का आदा तो मुझे इसका Contrast Color देना है, उसका Simply ये है, कि आप उसका Select करिए Same Blue, यहाँ पे जो Blue डाला, आपने Copy किया, Same Blue डाला हूँ Same Blue, उसका Value यह डाल लिया, अब डालके इसको क्लिक किया, जाके Color कर दिया अब ही Simple Check करिके देखिए, हम आदा-दा करके रखा ये आफ में Blue डाला और ये आफ में भी Blue डाला, अब इसको Contrast कैसे करें, कि सीधा इन्वर्ट कर लीजिए, इन्वर्ट करके, क्लिपिंग मस्ट दे दीजिए, अब देखिए, उसके एकदम पॉफर्ट कांटरस कलर मिल गया, तो हर एक चीज में ऐसे होता है, सपोस्थ इसको में Blue में चेंज कर लो, ब्लू को सपोस्थ ग्रीन करता है, इसका Contrast कलर क्या है, इसको मैंने कॉपी किया, यहां से Color Fill में पेश किया, यानि इसी के Contrast, Blue का Contrast, Green का Contrast में चेंज देखिए, यहां पे सपोस्थ ग्रीन का Contrast में चेंज देखिए, इसको कॉपी किया, सेम होई वेल्यू यहां डाला, तो जो वेल्यू होए, वो आटोमेटिकली आ जाएगा Contrast में, इसके एक और एक्जम्बल में बताता हूं, हमें कोई भी Color Select किया, सपोस्थ सॉलिड कलर डाला, इसकोई भी Color, X, Y, Z, समर लो राणी लिया, अब इसी को Duplicate लिया, अब हम बाइडिफॉल्ट इसका Contrast, क्लिकली के से जाए, उससे बेटर है, इसको सीधा इनवेट कर दू, बस उसी Color को सीधा इनवेट कर दू, तो अपने को Clear Cut समझ आगे, उसका Contrast क्या है, सेम बे, सेम बे, अभी, तो मैं इसी को Duplicate लेता हूँ, अब समर लो इसका Blue, Blue डाला, हम इसी में भी जाके, इसका Contrast Automatically समझ आगे, इसका इनवेट करके रखा हुआ था, इसके वज़े से Clear Automatically आजाता, अभी इसी के फिर से Duplicate लिए, अब सेम, जो Color अब को चाहिए, और उसी का Contrast यहां पर आजाएगा, यानि आप Simply invert करने से, उसका Contrast मिल जाएगा, यही theory यूज़ करके, आप किसी भी design में, अप्ले कर सकते, Contrast Clear करने के लिए, तैंक यू सो मच,